दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, ऑल इंडिया कोटे में ओबीसी को 27 और ईडब्ल्यूएस वर्ग को 10 फीसदी आरक्षण पर मोदी सरकार की मोहर, इसी सत्र से लागू होगा फैसला। जी हां, मोदी सरकार ने मेडिकल एजुकेशन में ऑल इंडिया कोटे के तहत ओबीसी वर्ग को 27 फीसदी और ईडब्ल्यूएस वर्ग को 10 फीसदी आरक्षण देने के फैसले पर मोहर लगा दी है। दोनों वर्गों को इसी सत्र से आरक्षण का फायदा मिलेगा। सरकार ने कहा कि पिछड़ों, आर्थिक रूप से कमजोर तबकों को देय आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए प्रतिबद्ध निर्णय से अन्य पिछड़ा वर्ग या आर्थिक रूप से कमजोर तबकों के लगभग 5,550 विद्यार्थी लाभान्वित होंगे। फैसले की जानकारी देते हुए पीएम मोदी ने कहा कि हमारी सरकार ने वर्तमान शैक्षणिक वर्ष से यूजी और पीजी मेडिकल डेंटल कोर्स के लिए ऑल इंडिया कोटा स्कीम में ओबीसी के लिए सत्ताईस फीसदी आरक्षण और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए दस फीसदी आरक्षण प्रदान करने का ऐतिहासिक निर्णय लिया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अगले चार साल में होंगे 28 मेडिकल कॉलेज, खेल विश्वविद्यालय भी बनेगा। जी हां, अगले चार साल के दौरान बिहार में 28 मेडिकल कॉलेज हो जाएंगे। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विधान परिषद में बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक 2021 का प्रस्ताव रखते हुए यह बात कही है। मंगल पांडे ने इसे चिकित्सा शिक्षा के क्षेत्र में यह बड़ा कदम बताया है। उन्होंने बताया कि बिहार में अगले चार साल के दौरान मेडिकल कॉलेजों की कुल संख्या अट्ठाईस हो जाएगी। इससे राज्य के मेडिकल पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को बाहर नहीं जाना पड़ेगा। बड़ी खबर, महज दस रुपए में मिलेगी एलईडी बल्ब, साथ ही मिलेगी तीन साल की वारंटी भी। पटना में शुरू हुई ग्राम उज्ज्वला योजना। जी हां, पटना जिले में भी ग्राम उज्ज्वला योजना की शुरुआत हो गई है। इसके तहत ग्रामीण इलाकों में महज दस रुपये में एलईडी बल्ब का वितरण किया जा रहा है। नौबतपुर, बिहटा और बख्तियारपुर में गुरुवार से इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। राज्य के भोजपुर, बक्सर, भभुआ, सासाराम, बांका जिले में ग्राम उज्ज्वला योजना शुरू होने के बाद अब पटना जिले में इसकी शुरुआत होने जा रही है। जिले में 10 लाख बल्ब वितरित करने का प्राथमिक लक्ष्य रखा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कार्यक्रम के तहत चालू हालात वाले पीले बल्ब जमा करना है। एक परिवार की ओर से अधिकतम पाँच बल्ब जमा किए जा सकेंगे। इसके बदले में तीन साल की वारंटी के साथ सात वाट और बारह वाट के पाँच एलईडी बल्ब दिए जाएंगे। साथ ही आपको बता दें कि जिन उपभोक्ताओं के घरों में बिजली का मीटर लगा है उन्हीं को ये बल्ब मिल सकेंगे। बड़ी खबर, बिहार में पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों के करीब अंठावन हजार पद है रिक्त, नीतीश सरकार का सदन में जवाब। जी हां, बिहार में पुलिस विभाग में करीब अंठावन हजार पदाधिकारियों और कर्मियों के पद खाली है। यह जानकारी सरकार ने सदन में दी है। सरकार ने बताया कि।
राज्य में स्वीकृत पद के आलोक में संतावन हजार चार सौ इक्यावन पुलिस पदाधिकारियों व कर्मियों की कमी है। गुरुवार को ललन कुमार सराफ के सवाल के जवाब में प्रभारी गृह मंत्री ने सदन को बताया कि राज्य में पुलिस पदाधिकारियों व कर्मियों के स्वीकृत पदों की संख्या एक लाख बयालीस हजार दो सौ सत्रह है, जबकि वर्तमान में सत्तासी हजार एक सौ पैंसठ पुलिस पदाधिकारी व कर्मी कार्यरत है। बड़ी खबर, बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा की तिथि में एक बार फिर से बदलाव, ग्यारह की जगह अब तेरह अगस्त को होगी परीक्षा। जी हां, कोरोना वायरस ने देश की अर्थव्यवस्था सहित जनजीवन को बेपटरी कर दिया है। कोरोना की वजह से ही बीते दो साल से एकेडमिक कैलेंडर भी बेपटरी हो रहा है। इसी बीच साल दो हज़ार इक्कीस के लिए बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा की तिथि में पांचवी बार बदलाव किया गया है। पहले ये परीक्षा ग्यारह अगस्त को होने वाली थी, जिसे दो दिन आगे बढ़ाकर तेरह अगस्त कर दिया है। इसके लिए अभ्यर्थी चार अगस्त से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा तेरह अगस्त को सुबह ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक आयोजित की जाएगी। बड़ी खबर, राज्य में सत्रह जिलों में बारिश का अलर्ट। अगले तीन दिनों तक पटना, गया, भागलपुर समेत कई जगहों पर भारी बारिश के साथ वज्रपात की संभावना। मौसम विभाग ने कहा घर में ही रहे। जी हां, मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक बिहार के पटना समेत सत्रह जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। पटना, नवादा, नालंदा, गया, जहानाबाद, अरवल, औरंगाबाद, कैमूर, रोहतास, भोजपुर, वैशाली, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर, लखीसराय और शेखपुरा के विभिन्न क्षेत्रों में लगातार व भारी बारिश की संभावना जताई है। इसको लेकर विभाग की ओर से अलर्ट भी जारी किया गया है। वैज्ञानिकों के अनुसार इन जिलों में अगले तीन दिनों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने गरज के साथ बिजली चमकने की भी संभावना जताते हुए लोगों को अलर्ट किया है। पिछले चौबीस घंटे में जिले में कई स्थान पर मध्यम बारिश हुई। इस दौरान एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी रिकॉर्ड की गई है। बड़ी खबर, कैग रिपोर्ट में खुलासा, बिहार सरकार को तेरह सौ छत्तीस करोड़ राजस्व का हुआ नुकसान, पाँच साल में तीन प्रतिशत लोगों को ही मिला मनरेगा का काम। जी हां, नियंत्रण एवं महालेख परीक्षक यानी कि कैग ने नीतीश सरकार की पोल खोलकर रख दी है। गुरुवार को बिहार विधानसभा पटल पर रखे गए कैग रिपोर्ट से कई खुलासे हुए हैं। कैग ने अप्रैल दो हज़ार अठारह से फरवरी दो हज़ार बीस तक छह सौ उनतीस मामलों का पता लगाया है, जिसमें सरकार को छत्तीस सौ अंठावन करोड़ रुपए राजस्व की हानि हुई है। नीतीश सरकार ने स्वीकार किया कि अप्रैल दो हज़ार अठारह से फरवरी दो हज़ार बीस तक तेरह सौ छत्तीस करोड़ के राजस्व का नुकसान हुआ है। लेखा परीक्षक ने छह सौ उनतीस मामलों में छत्तीस सौ अंठावन करोड़ के राजस्व हानि का पता लगाया है। संबंधित विभागों ने सोलह सौ अड़तालीस मामलों में तेरह सौ छत्तीस करोड़ के अवनिर्धारण व अन्य त्रुटियों को स्वीकार किया है। इसमें से तीन सौ छियासठ करोड़ के पचपन मामले दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान तथा शेष पूर्ववर्ती वर्षों में इंगित किए गए थे।
बिहार के नालंदा खुला विश्वविद्यालय में नामांकन आज से आरंभ, अब घर बैठे कीजिए पढ़ाई, लड़कियों को विशेष छूट। बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण का शिक्षा पर बुरा असर पड़ा है। इसे देखते हुए नालंदा खुला विश्वविद्यालय ने अपने शैक्षणिक सत्र 2021-22 में नामांकन के छात्र छात्राओं को सुविधाएं दी है। विश्वविद्यालय ने इंटरमीडिएट से लेकर स्नातक कोर स्तर के 105 पाठ्यक्रमों में आज से नामांकन की प्रक्रिया आरंभ किया है। इनमें पारंपरिक के साथ साथ व्यावसायिक पाठ्यक्रम भी शामिल है। नामांकन में लड़कियों को फीस में पच्चीस फीसदी की विशेष छूट दी जा रही है। नामांकन की विशेष जानकारी के लिए अभ्यर्थी नालंदा खुला विश्वविद्यालय की वेबसाइट www.nou.ac.in या फिर www.nalandaopenuniversity.com पर विजिट कर सकते हैं। बड़ी खबर भागलपुर की गरिमा बंका क्लेट बिहार टॉपर, देश में नौवां स्थान। जी हां, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के कंसोर्टियम ने क्लेट 2021 का रिजल्ट जारी कर दिया है। इसमें पंजाब के मनोहर बंसल ने देश में टॉप किया है। बिहार की गरिमा बंका ने देश भर में नौवां स्थान हासिल किया है। गरिमा मूल रूप से भागलपुर के रहने वाली है। कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट यानी कि क्लेट 2021 का परिणाम आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया गया है। देश भर के बाईस राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालयों में नामांकन के लिए कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट परीक्षा के माध्यम से की जाती है। बीते 23 जुलाई को परीक्षा पटना एवं मुजफ्फरपुर के परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई थी। बिहार के इन रूटों पर 31 जुलाई से मिलेगा ट्रेन का जनरल टिकट, रेलवे ने किया ऐलान। जहां लॉकडाउन खत्म होने के बाद 1 अगस्त गया किऊल रेलखंड व गया जमालपुर रेलखंड पर पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू होने जा रहा है। 1 अगस्त से छह जोड़ी ट्रेनों का परिचालन शुरू हो जाएगी। इसके कारण 31 जुलाई से डेल्हा टिकट घर, गया रेलवे स्टेशन स्थित टिकट घरों में टिकट की बुकिंग शुरू कर दी जाएगी। इस संबंध में स्टेशन प्रबंधक के के त्रिपाठी ने बताया कि पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन की डिमांड कई दिनों से की जा रही थी। डिमांड को देखते हुए पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू कर दी गई है। पैसेंजर ट्रेनों के परिचालन शुरू होने से रेलवे का राजस्व में वृद्धि होती है। लॉकडाउन की वजह से रेलवे का राजस्व का काफी घाटा हुआ है। बिहार मानसून सत्र का चौथा दिन में महंगाई बेरोजगारी को लेकर हंगामा, वेल में पहुंचे माले विधायक। जी हां, बिहार मानसून सत्र के चौथे दिन भी विधानसभा की कार्रवाई काफी हंगामेदार रही। विपक्षी सदस्यों ने कल महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर जमकर हंगामा किया। कोरोना से हुई मौतों को छिपाने पर भी जमकर नारेबाजी हुई। इसी बीच माले विधायक वेल में चले गए। हंगामे के बीच ही राजद के मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र आसन को भ्रष्ट किए जाने पर घिर गए। विधानसभा स्पीकर की कड़ी नाराजगी व्यक्त करने के बाद उन्हें माफी मांगनी पड़ी। बड़ी खबर, एक अगस्त से फिर खुल जाएगा गया एयरपोर्ट, वाया बनारस दिल्ली के लिए उड़ेगी एयर इंडिया की फ्लाइट। जी हां, गया एयरपोर्ट से एक अगस्त से हवाई यात्रा फिर से शुरू हो रही है। इसके लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी और विमानन कंपनियों ने तैयारियां पूरी कर ली है। कोरोना के कारण एयरपोर्ट पर उड़ानें बंद हो गई थी। अब फिर से गुलजार होने से यात्रियों को रांची और पटना एयरपोर्ट जाने की जरूरत नहीं होगी। दिल्ली के लिए एयर इंडिया की फ्लाइट हफ्ते में चार दिन उड़ान भरेगी। रविवार, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को दिल्ली के लिए विमान सेवाएं उपलब्ध रहेगी।
बड़ी खबर, बिहारियों को गुंडा कहने पर घिर गई सांसद महुआ मोइत्रा, बीजेपी सहित विपक्ष ने कहा पहले अपने गिरेबा में झांके। जी हां, बिहार के लोगों को गुंडा कहकर टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा बुरी तरह से विवादों में घिर गई है। लोकसभा में बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा पर गंभीर आरोप लगाते हुए उनसे माफी मांगने की मांग की है। वहीं अब इसका असर पटना में भी दिखाई देने लगा है। हर मुद्दे पर सरकार के खिलाफत करने वाले विपक्षी विधायकों ने महुआ मोइत्रा पर जमकर हमला किया है। उन्होंने कहा कि एक सांसद को यह शोभा नहीं देता है कि वह किसी प्रदेश के लोगों के लिए इस तरह की भाषा का प्रयोग करे। उन्होंने कहा कि वह पहले खुद को देखे कि वह कौन से पृष्ठभूमि से आई है। सीपीआईएम के विधायक ने कहा कि वह किस तरह से राजनीति में आए हैं शायद जानकारी ही नहीं है। वहीं इस मामले को लेकर बीजेपी के विधायकों ने भी सवाल उठाए हैं। बीएसपी विधायक हरिभूषण बचौल ने कहा कि बिहार गुंडे नहीं गौरव होते हैं। उन्होंने कहा कि अगर जल्द से जल्द माफी मांगे नहीं तो दिल्ली में रह रहे लोग उनको वहां रहना मुश्किल कर देंगे और ईंट से ईंट बजा देंगे। बड़ी खबर, नेपाल में रुक रुक कर हो रही बारिश ने बिहार के इन जिलों में बढ़ाई टेंशन, गंडक बागमती उफान पर। जी हां, नेपाल में हो रही रुक रुक कर बारिश के कारण गंडक नदी में उफान आने लगी है। पिछले 24 घंटे में 48 सेंटीमीटर पानी का लेवल बढ़ा है। खतरे के निशान से नदी फिर एक मीटर से ऊपर पहुंच गई है। नेपाल में बारिश की वजह से तराई इलाकों में बाढ़ का खतरा फिर से मंडराने लगा है। जानकारी के अनुसार नेपाल के जलग्रहण क्षेत्र व जिले में हो रही बारिश के कारण नदियों के जलस्तर में एक बार फिर उतार चढ़ाव होने लगा है। आपको बता दें कि नेपाल की बारिश से अगर बिहार की नदियों में बाढ़ आती है तो सबसे अधिक बिहार के बॉर्डर वाले जिले प्रभावित होंगे। बिहार के मधुबनी, दरभंगा, सीतामढ़ी, मोतिहारी, बेतिया, मुजफ्फरपुर और गोपालगंज में बाढ़ का खतरा बढ़ेगा। और अंत की बड़ी खबर, सीबीएसई दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट के लिए रोल नंबर फाइंडर लॉन्च 31 जुलाई तक जारी होगा रिजल्ट। जी हां, सीबीएसई जल्द ही दसवीं बारहवीं के रिजल्ट जारी करने की तैयारी में है। दोनों क्लास के नतीजे जारी करने के पहले बोर्ड ने दसवीं बारहवीं के स्टूडेंट के लिए रोल नंबर फाइंडर लॉन्च किया है। यह लिंक बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट cbse.government.in पर एक्टिव हो चुकी है। कैंडिडेट इसके जरिए अपना रोल नंबर देख सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि सीबीएसई आज यानी 30 जुलाई को दसवीं का रिजल्ट जारी कर सकता है। बारहवीं का रिजल्ट 31 जुलाई को जारी होने की संभावना है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में बेरोजगार युवक को रोजगार देने के लिए बिहार सरकार को कौन से कदम उठाने चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।